नमस्कार, RS Annapurnna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम आलू और परवल की sukhi sabji बनाना सीखेंगे। हमने यहाँ परवल लिया है, परवल के दोनों साइड से काट देते हैं और इस तरह हमने लंबा लंबा इसे काट लिया। इसी तरह सभी हम काट लेंगे। देखिए, इस तरह हमें पतला पतला और लंबा लंबा काट लेना है। कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है, उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई। इसे क्रैकल होने देंगे। फिर डालेंगे आधा छोटा चम्मच हींग, एक चम्मच बारीक कटा लहसुन। इसे हम हल्का सा भून लेंगे। फिर हम डालेंगे उसमें हरी मिर्च, तीन चार हरी मिर्च हमने बारीक काट के डाला है और एक इंच अदरक जिसे बारीक काट के डाला है। इसे हम हल्का सा भून लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज़ का प्याज जिसे लंबा लंबा हमने काट लिया है। प्याज को हमें हल्का गुलाबी होने तक इसे पका लेना है। जब ये गुलाबी हो जाए तब हम इसमें डालेंगे लंबा कटा आलू। एक दो बड़ा आलू लिया है जिसे लंबे लंबे आकार में काट लिया है। इसे डालकर हम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे और साथ में हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं। इसे मिलाकर दो से तीन मिनट तक हमें इसे पका लेना है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें परवल जिसे हमने लंबा आकार में काटा है, इसे डाल देंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। देखिए, इसे हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। इसे हमें पाँच मिनट ढक कर पकाना है। पाँच मिनट के बाद इसे हम एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, एक बार मिला लेते हैं। अब डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। देखिए, अच्छी तरह मिक्स हो चुका है और इसे ढक कर हमें पकाना है जब तक ये आलू और परवल अच्छी तरह पक न जाए। बीच-बीच में इसे हमने चेक करते हुए चला लिया है। देखिए, अब ये सब्ज़ी पककर तैयार है। यह सब्ज़ी बनने में दस मिनट का समय लगा है। सब्ज़ी पक चुकी है। बस इसे दो मिनट हम बिना ढके ही पका लें ताकि और क्रिस्पी हो जाए। देखिए, हमारे aloo Parwal ki sabji बनकर रेडी है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।